Good evening dear friends, आज हम लोग बात करते हैं क्लास टेंथ में जो ग्रामर से रिलेटेड मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, उनसे कुछ पच्चीस तीस क्वेश्चन है। और भी क्वेश्चन मैं दूंगा, लेकिन ये पच्चीस तीस क्वेश्चन बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आप लोग इनकी प्रैक्टिस ज़रूर कर लीजिएगा, क्योंकि आपके एग्ज़ाम में ट्वेंटी क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस के होंगे। कुछ लिटरेचर से होंगे, जो आपकी लिटरेचर की बुक है, प्रोज पोइट्री, ठीक है, उससे होंगे, कुछ ग्रामर से होंगे, कुछ एक कंप्रिहेंशन पैसेज आएगा, वो टोटल मल्टीपल चॉइस का आएगा। मैं किसी दिन दो एक पैसेज की प्रैक्टिस करवा दूंगा, फिर उसके बाद जब मॉडल पेपर करवाऊंगा पूरा का पूरा पेपर मैं सॉल्व करके आप लोगों के सामने दिखाऊंगा कि किस तरह से आप लोगों को पेपर सॉल्व करना है। क्लियर? तो सबसे पहले हम लोग बात करते हैं ये multiple choice questions on grammar. Grammar पर जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन है उन पर बात करते हैं। और कह रहा है five multiple, multiple choice type questions are asked from grammar section. Grammar section से पांच क्वेश्चन मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन पूछे जाते हैं। Students have to attempt all questions, छात्रों को सारे क्वेश्चन करने होंगे। Each questions, each questions carries one mark, और प्रत्येक क्वेश्चन आपको एक अंक दिलाएगा। प्लीज कृपया समझ लीजिए इसको, क्लियर है? तो ये है, हम लोग बात करते हैं मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की। सबसे पहले हम लोग पहले क्वेश्चन को देखते हैं। नोट में दिया हुआ है choose the correct answer, my son went to a party, the future indefinite tense of this sentence is. My son, my son went to a party, इस, इस सेंटेंस का आपको क्या बनाना है? आपको बनाना है फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस। अब आप लोगों को टेंस पूरा आना चाहिए। अगर टेंस से रिलेटेड जानकारी आपको लेना है तो मेरे यूट्यूब के चैनल में जाइए, मेरे चैनल पर जाइए और प्लेलिस्ट में जा कर के टेंस के जो वीडियो पड़े हैं आप उन्हें देख सकते हैं। बारह तेरह वीडियो हैं। क्लियर? तो फर्स्ट क्वेश्चन कह रहा my son went to a party, the future indefinite इसका बनाना है। फ्यूचर इंडेफिनिट में आप जानते हैं will shall होता है। क्या होता है? Will shall होता है। क्या होता है? Will shall. अब चूंकि माई सन जो है, माई सन यहाँ पर हमारा थर्ड पर्सन का है, तो इसके साथ किसका प्रयोग होगा? विल का प्रयोग होगा। किसका? विल का। तो यहाँ माई सन के साथ सबसे पहले हमें ऑप्शन में विल ढूंढना है। अब अगर हम देखें तो सारे क्वेश्चन में विल दिए हुए हैं, क्लियर। दूसरी बात, विल और शैल के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आती है। आपके क्वेश्चन में वेंट दिया है, ये वर्ब की सेकेंड फॉर्म है और सेकेंड फॉर्म है वेंट, तो इसका फर्स्ट फॉर्म क्या होता है? गो। तो जब बी के बाद गो आया हो, क्या आया हो? विल के बाद गो, तो माई सन विल गो केवल फर्स्ट वाले में है और किसी में नहीं है, तो हमारा फर्स्ट आंसर सही हो जाएगा, my son will go to a party. Clear. अब हम लोग बात करते हैं सेकेंड नंबर की। सेकेंड नंबर है I bought an umbrella, change the sentence into a negative. Very good. Negative मैं बताया ना आप लोगों को, मैं वीडियो दिया हूँ दो तीन चेंज ऑफ सेंटेंसेस का, वो भी आपको देखना होगा, ठीक है। ये जो अगर आपको छोटा दिख रहा हो तो जूम करके देखिएगा, क्लियर हो जाएगा। हालांकि मैं जूम कर देता हूँ, ये हो जाएगा क्लियर, ये है। तो यहाँ सेंटेंस है I bought an umbrella, change the sentence into negative. Bought किसका है? पास्ट इंडिफिनिट का। पास्ट इंडिफिनिट की हेल्पिंग वर्ब क्या है? डिड है, और डिड के साथ नॉट आएगा और इसके साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। और बाट किसका सेकेंड फॉर्म है? बाई का। किसका है? बाई का। तो ये did not by जहाँ हो तो ये हो जाएगा I did not buy an umbrella. ये आपका सी नंबर सही है। कौन सा सही है? सी नंबर आपका सही है। क्लियर। इसके बाद हम लोग बात करते हैं आपको आपका जो थर्ड नंबर है उसकी। थर्ड नंबर कह रहा है which of the following is correctly spelled. Wow, ये क्वेश्चन पूछ रहा है इसमें कौन सा ऐसा शब्द है जो जिसकी स्पेलिंग बिल्कुल सही है। वांडर गलत है, ब्लंडर ये भी गलत है, थंडर ये सही है, स्प्लेंडर आपका सी सही है, ठीक है। ये W A N D E R होता है, ये B L A U N D E R होता है, ये S P L E N D O R होता है, यहाँ ई होता है, और ये स्प्लेंडर गाड़ी आप लोग देखे होंगे, और ये थंडर आपका सही है, तो आपका सी नंबर सही है। क्लियर। अब हम लोग बात करते हैं फोर नंबर की। These girls are taking talking noisily, change into present perfect continuous tense. Present perfect continuous tense, तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस की पहले हम पहचान जानते हैं। इंग्लिश में होगा हैज़ या हैव के साथ बीन, फिर उसके बाद वर्ब प्लस I N G, अगर टाइम है तो सिंस या फॉर के साथ I N G लगेगा। क्लियर। तो ये सब्जेक्ट देखेंगे, these girls have, girls है प्लूरल है तो have been आएगा, तो these girls have been, यहाँ आपका सी नंबर में केवल ये ऑप्शन मिल रहा है, ये स्ट्रक्चर मिल रहा है, इसलिए आपका सी सही है। क्लियर। अब हम लोग बात करते हैं फाइव नंबर का।
फाइव नंबर कह रहा है why did he kill the bird change into future indefinite tense. कह रहा है इस सेंटेंस को फ्यूचर इंडिफिनिट बदलना है तो आप जानते हैं फ्यूचर में will shall आता है। फ्यूचर में क्या आता है? Will shall आता है। अब चूंकि सब्जेक्ट के रूप में यहाँ ही है तो ही के साथ विल आएगा, तो why he will, तो why he will kill the bird, बिल्कुल आपका ए ऑप्शन ही सही है और आपको कहीं जाने की ज़रूरत नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका six number, the man has sold his horse change into past continuous. Past continuous की सबसे पहले आपको इंग्लिश में पहचान ये होगी was were, was were plus were plus I N G. Clear? तो वाज वर के साथ I N G का प्रयोग होगा, ये आपको देखना होगा। तो यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? The man. The man के साथ वाज वर है, एक सेंटेंस है आपका D number, the man was selling his horse. Clear? इसके बाद हम लोग बात करते हैं आपके सेवन नंबर की। आई ब्लैंक है him a cycle on his birthday, मैंने उसके जन्मदिन पर उसे एक साइकिल दिया। दिया ना, दिया या ए ई, past indefinite tense. Past indefinite tense में वर्ब की सेकेंड फॉर्म, वर्ब की सेकेंड फॉर्म, तो गिव तो होगा नहीं, गिवन थर्ड फॉर्म में होगा नहीं, गेव हो सकता है, गिविंग में I N G नहीं होगा, तो गेव सही है। I gave him, क्या हो जाएगा? I gave him, आपका सी सही होगा, I gave him a cycle on his birthday. Clear? अब हम लोग बात करते हैं एट नंबर की। एट नंबर कह रहा है विश्वा ब्लैंक है living in Kolkata for two years. याद रखिएगा कि सिंस और फॉर का प्रयोग कहाँ होता है? परफेक्ट कंटिन्यूअस में होता है। किसमें होता है? परफेक्ट कंटिन्यूअस में होता है। और जहाँ सिंस फॉर का प्रयोग होता है वहाँ हैज़ और हैव के साथ बीन बजाई जाती है। बीन बजाने से मतलब बीन लगाई जाती है। क्लियर? अब चूंकि विश्वास, विश्वा आपका first person, sorry third person singular number है, क्या है? सिंगुलर नंबर है, तो विश्वा के साथ क्या लगेगा? Has been living in Kolkata for two years, आपका सी नंबर सही है। टेंस पूरा आप लोग तैयार कर लीजिएगा। अब आप लोग कंफ्यूज हो सकते हैं यहाँ पर, अगर नाउ ना होता, तो फिर यहाँ हैड बीन भी सही हो जाता। समझ रहे हैं ना? अगर नाव नहीं होता तो हैड बीन भी सही हो जाता। क्लियर? हम लोग नाइन नंबर की बात, द अर्थ ब्लैंक है around the sun, the earth revolves around the sun, सूर्य पृथ्वी की चारों ओर चक्कर लगाता है। तो आप जान लीजिए जितने यूटी से रिलेटेड अधिकतर सेंटेंसेस जो यूटी से रिलेटेड होते हैं वो प्रेजेंट इंडिफिनिट टेंस में होते हैं। और प्रेजेंट इंडिफिनिट का मतलब होता है V plus be first plus S और ई एस। क्लियर? तो वर्ब में एस या ई एस होना चाहिए, बस वही शब्द आपको पकड़ लेना है। इसमें I N G लगा है, ये गलत है, इसमें नहीं कुछ नहीं लगा, ये भी गलत है, इसमें ई डी लगा, ये भी गलत है, आपका ये सही है। क्लियर? अब हम लोग बात करते हैं टेन नंबर की। टेन नंबर सेंटेंस है हमारा, वो कह रहा है he want to trekking in the Himalayas, Himalayas. अब याद रखिए टू के बाद आने वाली वर्ब हमेशा फर्स्ट फॉर्म में होती है। टू के बाद आने वाली वर्ब हमेशा फर्स्ट फॉर्म में होती है। तो आपको यहाँ केवल फर्स्ट फॉर्म देखना है। यहाँ गोइंग है, नहीं होगा। गोज में एस आई एस लगा है, नहीं होगा। गॉन थर्ड फॉर्म है, नहीं होगा। सीधे क्या होगा? गो होगा। क्लियर? तो टू के बाद आने वाली वर्ब हमेशा फर्स्ट फॉर्म में होती है। नेक्स्ट हम लोग बात करते हैं अलेवन नंबर की। अलेवन नंबर है I wish I blank है so much money last month. ये थोड़ा सा मैं हटा देता हूँ। I wish I blank है so much money last month. Last शब्द से आप लोग पकड़ लीजिए, लास्ट माने बीते हुए, लास्ट मीन्स पिछले या बीते हुए, और बीता हुआ मतलब पास्ट। क्या होता है? पास्ट। तो यहाँ पर क्या लगेगा? पास्ट टेंस लगेगा, या तो पास्ट इंडिफिनिट होगा या पास्ट परफेक्ट होगा। अब यहाँ have not spend present perfect है, गलत है। स्पेंड है केवल, ये भी गलत है। स्पेंडिंग है, ये भी गलत है। तो हमारा कौन सा सही भैया? हमारा बी नंबर सही है। अब हम लोग बात करते हैं यहाँ पर ट्वेल्व नंबर की। The children blank their homework when I got home. अब आप लोग समझ गए होंगे, ये पास्ट परफेक्ट में, पास्ट परफेक्ट में जो मिक्स्ड सेंटेंस होता है उसमें सब्जेक्ट होता है, हैड होता है, वर्ब की थर्ड फॉर्म होती है, ऑब्जेक्ट होता है, फिर सब्जेक्ट होता है वर्ब की सेकेंड फॉर्म प्लस ऑब्जेक्ट, अर्थात फर्स्ट पार्ट पास्ट परफेक्ट में होता है और सेकेंड पार्ट पास्ट इंडिफिनिट में होता है। किसमें?
इसमें जितने भी पास्ट परफेक्ट में मिक्स्ड सेंटेंस होते हैं, चाहे वो व्हेन से जुड़े हों, चाहे वो बिफोर से जुड़े हों। अगर आफ्टर वाला होता है तो इसका जस्ट अपोजिट होता है, पहले पास्ट इंडिफिनिट होती है, होता है, उसके बाद पास्ट परफेक्ट होता है। क्लियर? तो ये सीधे सीधे आपका सेंटेंस हो जाएगा। क्या यहाँ पर हो जाएगा आपका the children had had done their homework when I got home. तो यहाँ आपका ऑप्शन नहीं शो कर रहा है, तो मैं आपको बता दूं ये आपका ये हैड गॉन ही सही होगा। क्लियर? अब चूंकि वीडियो बड़ा हो जाएगा इसलिए मैं आपको और क्वेश्चन नेक्स्ट वीडियो में दूंगा। ये ट्वेल्व तक यहाँ है, ट्वेल्व के बाद मैं और भी क्वेश्चन आपको अगले वीडियो में दे दूंगा। कोशिश करूंगा और अधिक वीडियो दूं, क्योंकि मैं अगर डिस्क्राइब ना करूं, वर्णन ना करूं, एक्सप्लेन ना करूं तो फिर मैं और क्वेश्चन दे सकता हूं, लेकिन मैं समझता हूं कि समझना ज़रूरी है, आपको समझाना ज़रूरी है। केवल आंसर बताने से मतलब काम नहीं चलने वाला, फिर आप समझ नहीं पाएंगे कि ये ऑप्शन कैसे सही हुआ। तो मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करके बताता हूँ, इसलिए टाइम लगता है। और, और भी जो वीडियो दूंगा मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करके ही बताऊंगा। बस आप लोग स्टे कनेक्टेड, स्टे ट्यून्ड, मेरे साथ जुड़े रहें, मेरे चैनल से जुड़े रहें। और अगर आप कुछ लाभ उठाना चाहते हैं तो पूरा वीडियो देखा करिए। क्लियर? और उसके बाद अगर मेरा वीडियो देखने के बाद आपको तनिक भी कोई लाभ होता है तो प्लीज़ मेरे चैनल के इस वीडियो को दूर दूर तक जितने लोगों तक आप पहुंचा सकते हैं पहुंचा दीजिए, ताकि और लोगों को भी फ्री ऑफ कॉस्ट ये practice set मिल जाए। और जो लोग मेरे वीडियो में नए हैं मैं उनसे निवेदन करूंगा, प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और इसमें जो यूनिक व्यूअर हैं उनसे मैं हाथ जोड़कर निवेदन करता हूं, प्लीज़ मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मैं एम वन के पहुंच जाऊं। और वन के पहुंच जाने के बाद आप जानते हैं मैं लाइव आ सकूंगा। और लाइव जब से मैं <clears throat> जितनी जल्दी आप वन के पहुंचा देंगे उतनी जल्दी मैं लाइव आऊँगा और लाइव आकर के आपको बोर्ड सेट देना अभी से शुरू कर दूंगा। बोर्ड एग्जाम से पहले बहुत सारी तैयार, तैयारी करवा दूंगा। अगर आप मेरे चैनल से सिर्फ जुड़े रहेंगे तो मैं दावा करता हूं कि आप इंग्लिश में नाइन्टी पर नाइन्टी प्लस नंबर पाएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है। Thank you, thanks for watching.